नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
बीते कुछ महीनों से बिजली कंपनी महावितरण के निजीकरण के कयास लगाए जा रहे हैं। राज्य के चौदह शहरों में बिजली आपूर्ति का लाइसेंस निजी कंपनियों को देने संबंधी खबरें भी बाहर आ रही है। nagpur में तो अदानी द्वारा सर्वे तक की खबरें आई है। बिजली कर्मचारियों के संगठन द्वारा इसका विरोध भी शुरू हो गया है। ऐसे में अब खुद ऊर्जा मंत्री नितिन राउत ने महावितरण के निजीकरण की खबरों को निराधार बताते हुए स्पष्ट किया है कि ऊर्जा मंत्रालय या राज्य सरकार की ओर से ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। उन्होंने आरोप लगाया कि राजनीतिक स्वार्थ के चलते भाजपा इस तरह की अफवाह उड़ाकर जनता की दिशाभूल कर रही है। दरअसल भाजपा खुद महावितरण के निजीकरण का प्रयास कर चुकी है और उसमें असफल रहने से निराश होकर अफवाह फैला रही है। उन्होंने कहा कि भाजपा के साथ ही कुछ संगठन स्वार्थ व राजनीतिक हेतु से प्रेरित होकर अफवाह फैला रहे हैं। जनता इन पर भरोसा न करे। पालक मंत्री राउत ने कहा कि महाविकास आघाड़ी सरकार व मेरे खिलाफ माहौल बनाने के लिए साजिश रची जा रही है। शुक्रवार की सुबह उस समय आपली बस सेवा के पहिए थम गए जब वेतन नहीं मिलने के कारण सभी चालक और कंडक्टरों ने मोर भवन में सभी बसें खड़ी कर हड़ताल की घोषणा कर दी। इस हड़ताल में तीनों बस ऑपरेटर के सभी कर्मचारी एकजुट होकर शामिल हो गए, जिसके चलते सुबह बसों के सहारे काम पर पहुंचने वाले लोग न केवल हलाकान रहे बल्कि यातायात के अन्य संसाधनों का सहारा लेने से उनकी जेब भी हल्की हो गई। किसी तरह मनपा की ओर से आठ दिनों के भीतर वेतन का भुगतान करने का आश्वासन मिलने के बाद हड़ताल को स्थगित करने का निर्णय लिया गया। इसके बाद दोपहर से बसों के पहिए चलने शुरू हो गए। आपली बस चालक और कंडक्टरों के संगठन का मानना था कि विपरीत परिस्थितियों में ड्राइवर और कंडक्टरों को काम करना पड़ रहा है। मजबूरीवश कर्मचारी काम कर रहे हैं, इसमें भी नियमित रूप से वेतन का भुगतान नहीं होता है। यह पहली बार नहीं है जब समय पर वेतन का भुगतान नहीं हुआ है। हमेशा से ही वेतन के भुगतान में देरी होती आ रही है। corona काल में लगातार सेवाएं दे रहे स्वास्थ्य कर्मचारियों को विशेष भत्ता देने के लिए शुक्रवार को मनपा की स्थायी समिति द्वारा नब्बे लाख के प्रस्ताव को हरी झंडी दी गई। यह जानकारी स्थायी समिति सभापति प्रकाश भोयर ने दी। उन्होंने कहा कि कुल चार सौ छत्तीस कर्मचारी और आठ सौ बासठ आशा वर्कर्स को छह माह का भत्ता प्रदान किया जाएगा। छह माह से उनका भत्ता अटका हुआ था। शुक्रवार को स्वास्थ्य विभाग की ओर से स्थायी समिति के समक्ष दो प्रस्ताव रखे गए। एक प्रस्ताव में स्वास्थ्य कर्मचारी और आशा वर्कर्स को भत्ता देने के लिए नब्बे लाख की मंजूरी का विषय था, जबकि दूसरे प्रस्ताव में corona से निपटने के लिए नियुक्त किए गए डॉक्टरों और नर्सों की सेवाओं को जारी रखने और इसके लिए भुगतान को मंजूरी देना था। स्थायी समिति की ओर से पहले प्रस्ताव को यथावह मंजूरी प्रदान कर दी, जबकि दूसरे प्रस्ताव में corona की तीसरी लहर अब कमजोर पड़ने के कारण पहले से नियुक्त डॉक्टर और नर्सों की संख्या कम करने की हिदायत दी। स्थायी समिति द्वारा दिए गए निर्देशों के अनुसार मनपा में केवल साठ डॉक्टर्स की सेवाओं को जारी रखने को कहा गया है।
केंद्र सरकार की अमृत योजना के तहत प्रभाग 34 में भारत के पहले डबल डेकर जल कुंभ के निर्माण का भूमि पूजन केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी द्वारा मेहर बाबा नगर चिखली खुर्द में किया गया। इस अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी, विधायक मोहन मते, उपमहापौर मनीषा धावड़े, स्थायी समिति अध्यक्ष प्रकाश भोयर, सत्तारूढ़ दल के नेता अविनाश ठाकरे, पूर्व विधायक सुधाकर कोहले, स्थापत्य समिति अध्यक्ष राजेंद्र सोनकुसरे, हनुमान नगर जोन अध्यक्ष कल्पना कुंभलकर, वरिष्ठ पार्षद विजय पिंटू झलके, पार्षद नागेश मानकर, माधुरी ठाकरे, मंगला खेकरे, निगम के मुख्य अभियंता प्रदीप खवले, जनस्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग के अधीक्षक अभियंता मनोज तालेवार, कार्यपालक अभियंता डॉक्टर श्वेता बनर्जी भी मौजूद थे। हिंदवी स्वराज्य के संस्थापक छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती के पावन अवसर पर शनिवार सुबह भारतीय जनता पार्टी महानगर द्वारा महाल गांधी गेट स्थित हिंदू सम्राट छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा पर शहर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके एवं महापौर दयाशंकर तिवारी ने माल्यार्पण कर अभिवादन किया। इस अवसर पर महामंत्री राम अंबुलकर, संगठन मंत्री सुनील मित्रा, मंडल अध्यक्ष किशोर पलांदुरकर, अर्चना डेहनकर, बापू चिखले के अलावा भाजपा के अनेक पदाधिकारी और कार्यकर्तागण उपस्थित थे। जिले में corona की तीव्रता थमने की कगार पर दिखाई दे रही है। शुक्रवार को एक दिन में 412 मरीजों को छुट्टी मिलने के साथ ही अब जिले में केवल एक हज़ार सात सौ पंचानवे एक्टिव केसेस ही शेष है। पिछले माह यह आंकड़ा पाँच आंकड़ों के साथ चिंताजनक स्थिति में था। इसके साथ ही एक दिन में छह हज़ार छह सौ उनहत्तर सैंपलों की जांच में एक सौ सैंतालीस लोग corona पॉजिटिव पाए गए हैं, जबकि एक मरीज की मौत हो गई। एक दिन में मिले एक सौ सैंतालीस नए पॉजिटिव मरीजों में nagpur शहर के 80 पॉजिटिव का समावेश है, जबकि nagpur ग्रामीण के अंठावन तथा जिले से बाहर के 9 पॉजिटिव इसमें शामिल है। भले ही शहर में corona के नए मरीज मिल रहे हैं, किंतु मरीजों की रिकवरी की रफ्तार भी जिले में संतोषजनक है। पिछले 24 घंटे में nagpur जिले में 412 मरीजों को अस्पताल से छुट्टी मिली है, जिनमें nagpur शहर के 199 मरीज, nagpur ग्रामीण के 213 मरीजों का समावेश है। जिले में मौजूद एक हज़ार सात सौ पंचानवे एक्टिव केसेस में nagpur शहर के एक हज़ार एक सौ बावन केसेस व nagpur ग्रामीण के छह सौ छिहत्तर केसेस का समावेश है। शीघ्र ही nagpur मेट्रो के सभी रीच पर मेट्रो ट्रेन दौड़ने लगेगी। मेट्रो रेल परियोजना का निर्माण करना अनेक स्थानों पर बेहद चुनौतीपूर्ण रहा है। अब इसमें भी अधिक बड़ी चुनौती हमारे सामने है, जो कि भावनात्मक है। माझी मेट्रो का जितना अधिक उपयोग नागरिक करेंगे, उतने ही करीब हम अपने लक्ष्य को पहुंचेंगे। उक्त उद्गार महामेट्रो के प्रबंध निदेशक डॉक्टर बृजेश दीक्षित ने व्यक्त किए। वे मेट्रो भवन के सभागृह में सातवें स्थापना दिवस समारोह में उपस्थितों को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अभी हमने साठ हजार यात्रियों का आंकड़ा पार किया है। रीच टू और रीच फोर खुल जाने पर यह आंकड़ा पार करेंगे और हमें शीघ्र ही तीन लाख यात्रियों के लक्ष्य को हासिल करना है। डॉक्टर दीक्षित ने कहा कि परियोजना को पूरा करना आसान काम नहीं है। निर्धारित समय में गुणवत्ता के साथ मेट्रो का कार्य टीम वर्क से पूरा होने जा रहा है। सातवें स्थापना वर्ष के बधाई के हकदार nagpur वासी है, जिन्होंने अनेक दिक्कतों को सहन करते हुए समय-समय पर मेट्रो का साथ दिया।
भारत सरकार की महारत्न कंपनी कोल इंडिया लिमिटेड को भारत की सबसे भरोसेमंद पब्लिक सेक्टर कंपनी के अवार्ड से नवाजा गया है। इंडस्ट्री चैम्बर एसोचैम द्वारा कोलकाता में आयोजित एनर्जी मीट एवं एक्सीलेंस अवार्ड समारोह में कोल इंडिया को यह सम्मान हासिल हुआ। कंपनी को यह सम्मान ऐसे वक्त में मिला है जब पिछले कुछ महीनों में कोल इंडिया ने बिजली क्षेत्र के लिए कोयले की बड़ी मांग को पूरा करने के लिए कोयला उत्पादन एवं सप्लाई में काफ़ी बढ़ोतरी कर देश में बिजली संकट की स्थिति उत्पन्न नहीं होने दी है। पिछले कुछ महीनों में विदेश में कोयले की कीमतों में काफ़ी बढ़ोतरी के मद्देनज़र आयातित कोयले पर आधारित बिजली घरों ने कोयले के आयात में काफ़ी कमी कर दी, जिससे कोयले की घरेलू मांग में अचानक काफ़ी बढ़ोतरी हुई। साथ ही इस वर्ष देश के कोयला उत्पादक क्षेत्रों में लंबे मानसून की वजह से भी कोयले के उत्पादन पर बुरा असर पड़ा। इसी बीच कोविड के बाद इकोनॉमी के पटरी पर आने से उद्योग धंधों की रफ्तार तेज हुई और बिजली की मांग में काफ़ी इजाफा हुआ। वाड़ी के उत्तर भारतीय सभा द्वारा एक निर्धन परिवार के कन्या का विवाह आयोजन संपन्न कर समाज के समक्ष एक अनूठा उदाहरण प्रस्तुत किया है। उत्तर भारतीय सभा के प्रमुख पदाधिकारी प्रवीण सिंह व सुष्मित सिंह राजपूत ने इस आयोजन के संदर्भ में बताया कि साहू लेआउट नगर निवासी एक परिवार के निर्धन होने के कारण उनकी पुत्री कल्पना के विवाह पर परिवार चिंतित था। परिवार के पास पुत्री कल्पना के विवाह हेतु किसी भी प्रकार की आर्थिक व्यवस्था नहीं थी। यह जानकारी उत्तर भारतीय सभा के अध्यक्ष प्रवीण सिंह, उपाध्यक्ष सुष्मित सिंह राजपूत को मिलते ही उन्होंने इस परिवार से मुलाकात की और उनकी दिक्कतों को समझ लिया। अपना सामाजिक दायित्व मानकर इस विषय को समाज के वरिष्ठ पदाधिकारी मानसिंह ठाकुर, सतीश जिंदल, अखिलेश पांडे, नरेंद्र गुप्ता के समक्ष प्रस्तुत कर विवाह का आयोजन किया गया। सभी लोगों ने आवश्यक विवाह की साधन सामग्री एकत्रित की, वर व वधु पक्ष को सूचित कर मंदिर में लेकर धार्मिक परंपरा के अनुसार विवाह के आयोजन की अनुमति प्राप्त की गई। लगभग ढाई वर्ष पहले जिला परिषद में कांग्रेस ने एक तरफा जीत हासिल की, लेकिन अध्यक्ष पद के लिए आरक्षण अनुसूचित जाति के लिए होने के कारण इसी समुदाय से वर्तमान अध्यक्ष को जिला परिषद की कमान सौंपी गई। अब क्योंकि अगले ढाई वर्ष के लिए सामान्य वर्ग के लिए आरक्षण तय है, इसलिए अगला जिला परिषद अध्यक्ष गोदनी सर्कल से जिला परिषद सदस्य कुंदा राउत या फिर वर्तमान में सत्ता पक्ष नेता अवंतिका लेकुरवाले का नाम दौड़ में सबसे आगे देखा जा रहा है। यह भी चर्चा है कि अगले विधानसभा चुनाव में दोनों विधानसभा की उम्मीदवारी के लिए जोर लगाएंगे। जिला परिषद के अगले अध्यक्ष के लिए सामान्य वर्ग का आरक्षण तो है, लेकिन सत्ता पक्ष की कमान संभालने वाले किसी पुरुष जिला परिषद सदस्य को मौका नहीं देना चाहते। अगर पूर्व जिला परिषद उपाध्यक्ष मनोहर कुंभारे वर्तमान में जिला परिषद सदस्य होते तो यह पद का लाभ उन्हें मिलता, लेकिन ओबीसी आरक्षण रद्द होने से जिला परिषद में लगभग डेढ़ दर्जन ओबीसी जिला परिषद सदस्यों की सदस्यता चली गई। उपचुनाव में अधिकांश पुनः जीत कर लौटे, लेकिन मनोहर कुंभारे को जिला परिषद में पुनः लौटने का मौका नहीं मिला। हाँ, उनकी जगह उनकी पत्नी जिला परिषद चुनाव में न सिर्फ चुनाव जीत कर आई, साथ में उन्हें जिला परिषद उपाध्यक्ष पद भी उपहार के रूप में दिया गया।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।